जैई स्री राम किसान सांतियो देपालपूर पशुमंडी से इस्पेसल देशी नसल की गाए आप लोगों को दिखाई जाएगी और इस्पेसल गीर गाई तो जरूर वीडियो देखे हम पुरी जानकारी लेंगे और आप लोगों तक सेहर करेंगे गीर गाई पहुंची है जो की अच्छी नसल है पिवर गीर है और अभी अनलोडिंग गाए पहुंच लिए देपालपूर पशुहाट अभी सुबह करीब दस से साड़े तस बज़ रहे हैं तो दिरे दिरे मंडी फूल होगी उतारने में हमेश्या साउदानी रखना चाहिए इस तरह नहीं उतारे गायों को और देशी नसल की गाई है हम सभी अभी कवर करेंगे और आप लोगों तक सेर करेंगे आप देख रहे हैं देपालपूर पशु मंडी जो की प्रत्यक मंगलवार को लगती है और इंदोर डिस्टिक में इंदोर डिस्टिक में है और MP से आप लाइव गाई की मंडी देख रहे हैं आप लोगों की डिमांड पर हम गाई मंडी दिखा रहे हैं तो देशी गाई हम कवर करेंगे बने रही है इस्पेशल आप लोगों को दूत के साथ रेट भी क्या है पुरी जानकारी देंगे तो अब हम जो गीरगाई अभी पहुंची है उसके पास चल रहे हैं और डिटियल जानते हैं और आप लोगों तक सेयर करेंगे यह गीरगाई देपालपूर पशुहाट में पहुंची है अच्छी गाई है तो प्रीट भीड लग रही है तो हम जानते हैं कगाई आपकी गाई है आपकी गाई आपकी है गीरगाई आपकी है इस गाई क्या असपास बीड़ लगेगी क्योंकि अभी पहुंची है यह अपने घर की है लाए कहीं से तेज क्यों पड़ रही है अच्छा पहली बार आई है पश्चु हाट में इसलिए और भी अपने पास और भी है और गीर है आपका मोबाइल नमबर इस नमबर पर आप जरूर संपर्क करें गीरगाई खरिदने के लिए यह यह पाइनल कहां तक हो जाईगी यह वाली फाइनल कहां तक हो जाईगी है प्राइमननल पचास से उपड़ है पचास से कम नीदो गया नीचे बच्ची है कित्ता दिन की है यह गुरुवार का दन ज़न जनी तक ही है गया गुरुवार गुरुवार शटो जन है पर सो आठ दिन हो जाएगा लगुना यह भी गीर है किसान हो आप वेपार नहीं करते हो वेपारी नहीं है किसान की गाई है जो गीर देख रहे हैं आप एक और देशी नसले की गाई जो हम कवर करेंगे और आप लोगों तक सेयर करेंगे पंद्रह आजार रुपे मांग रहे हैं रात को जानी वह चार-चार किलो दूद जी चार-चार किलो दूदे इसके पाद चार-चार किलो दूदे नीचे बच्ची है पालपूर पशुहाट से एक अगली गाई जो चाचा बता रहे हैं उनकी कवर करते हम और अच्छी गाई है यह यह 8-8 किलो दूद देती है मैया अच्चा आठ किलो दूद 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 जो है यह जहने को अगहरा जोद़ार केड़ी है नीचे कित्द मों जाईगे पच्चीजाजाग की चालीच ने प्याटा गए पच्चीजा़ जारें गेंगे अच्चिजाजाग किया गई। कहां किया गाई खेड़ा जला रहा है आपका मोबाइल नमबर इस नमबर पर आप जरूर संपर्ख करें एसी गाई खरीदने के लिए भूब जरी पर चाहिए टीके खरीजाँ आप टीक जोब दरी जरी आप इसे प्सक्राइब फिर्टकी आप गूल गयरंटी त्याद दूध लेंगी फिलाल में इसके जिए दौनर टाइविंग पर साथ किलो दूध है गाई मेच लाए ग्याए इंगोरिया इंगोरिया से हमारे वेपारी भाई साब पहुंचे हैं गाई बेस लाएं विग गई किते में बेची पाड़ा बेचा 47 पाड़ा लाए थे 47 में अच्छा इस साइड हो थोड़ा अगर क्या-क्या बेचते आप पाई अच्छा अच्छा पाड़ा बीच दिया तो तो कहां से आप इंगोरिया से जिला उज्जेन तो इनसे भी आप संपर कर सकते हैं अच्छी दुधारू गाई भेसे और पाड़े की जरूरों तो संपर्क करें नंबर दीजी आपके नंबर चल्बूटीस तिरेसट बावन चालिज जी इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं देपाद को पशुहाट में ये गाई सायद स्टार्टिंग से ही ऐसी है जिसमें कुछ मिस्टेक है जो जैनमजाद होती है आगे और बढ़ते हैं हम और कम रेंजो की गाई आप लोगों तक सेहर करेंगे जो करीब दस बारा हजार रुपे में मिल जाती है ये देशी नशल की गाई अच्छी काई ये आणा वेडियो वीडियो करका जी कहीं मांगे तो इसके ना जर्ट्रा यहार मांगी दो शत्रा वंगरे ये अखरी पंधरा ये उतां शत्रा और आखरी पंद्रा है कि अच्छी गाई यह देशी सपूट गाई है तो देशी गाई इसपेशल आपकी मांगो पर दिखा रहे हैं तो आगे बढ़ते हम और एक और देशी नाशन में जो कि अच्छी गाई है यह देशी गाई जो मालवी दिख रही है में को क्या मांग रहे हैं ग्यारा दूद दूद किता है अच्छा अच्छा किये गाई जरो पावन गांग रहे हैं पत्यावाद के पास बच्चा बच्ची यह नीचे चार दिन का बच्चा बच्चा अच्छा अच्छा इस गाई को कवर कर रहे हैं कर दो कर दो कर दो किता दूद निकालेगी तीन अच्छा बच्का है कित्ते दिन की जनी होई है कि बच्चा है नीचे केड़ा है केड़ा है जर्सी क्रास में कौन से दूसरे में जनी हुई है पेलाद में पेलाद में आखरी कहां तक होगी आपका नाम विदुन परजापती मोबाइल नंबर अगली जो गाये हम अगली गाय कवर करेंगे और कुछते हैं क्या मांग रहे हैं चप्वीस अजार दूद कित्ता है एक टाइम का दोनों टाइम का पांच-पांच-छे-छे लीटर दून निकालेगी और नीचे बच्ची है कितने दिन की बच्ची है यह एड़ दो मेने की कहां किये गाई यह मोग के पास किये फाइनल कहां तक हो जाएगी इस नंबर पर आप संपर्ख कर सकते हैं और इस गाई को खरीदना है तो आगे बढ़ते हम और इन गायों को कवर करेंगे जो की देपालपूर पशुहाट की गाई देशी नंक कि गाई अपनी है कहीं मंग रहा है 30 पहाँ कि किट्धादिन की मंद घ्री है कित्ता दिन को बारा दूं क्या स्थन को तक नाम पांच किलो पांच-पांच किलो दूदे गाई के पास अपकी कई मांगे है रादा कई मांग रहे हैं क्या मांगे 25,000 दूद कित्ता है चार किलो दूदे 25,000 मांगे देपालपूर पशुहाट लाइव स्पेशल देशी गाई कवर करेंगे हम और किसकी गाई है आपकी है क्या मांगे 11,000 रुपे मांगे नीचे बच्चा है बच्चो है करीब पांस से छे दिन का दूद कित्ता देदेगी दूद सेन किलो कहां से आप अपका नाम बादूर सिंग गुजर बादूर सिंग जी गुजर गौतमपुरा से हैं फाइनल कित्ते तक हो जाईगी है यह साथ आठ में द एक और चोटी गाई इसका क्या मांग रहे है अपन 22,000 बाइस हजाद दूद को दोड़े डेडर यह पाथ दिन की जनी होई है को बार हाँ डालो दोड़े से कहां की है गाई दतोधा की है दतोधा दतोधा से दतोधा इंदोर इंदोर से हैं और आगे बढ़ते हैं तो देशी गाई हम कवर करेंगे इस्पेशल आप लोगों की डिमांड पर जहां भी हमें देशी नसल की गाई दिखेगी हम उनी को इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे एक और देशी गाई जो सामने खड़ी है और जानकारी लेंगे मालिक मालिक से पूस्ते हैं एक गीर क्रास क्या मांगे अपनी बहुत सोच समझ रहां मांग क्या इसकी पच्छी सजार पच्छी सजार रुपे नीचे बच्चों बच्चों है कौन सा क्रास है गीर क्रास दूद कित्ता है चार पास लीटर क्या मांग रहा है अपन पच्छी सजार कहां की है गाई नेवरी से क्या नाम अपना सेकर जी गेलोद नेवरी से हैं 25,000 रुपे मांग रखी है इस गाई की और गीर गाई स्पेशल जो सामने खड़ी है लेते हैं जानकारी और आप की है कई मंग रहे हैं काका जी 55,000 रुपे मांगें दूद कित्ता है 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 हाट लीटर हाट लीटर गूदे है कि पचपन हजार मांगें बीड़ लग चुकी है एक और गीर गाई हम कवर कर रहे हैं कि बहुत अच्छी गीर गाई है आपकी है आपकी है कि एक ग्याबान है कितने द्लंक जन्दें है थल्फ बहुत गरीब है और टल लिगाना वह है कज वाइशा ओपन है तो कवर करते हैं क्या मांग रहे अपन इसके मांग रहे पच्पन हजार रुप है कित्ते दिन निकालेगी है दस दिन निकालेगी नो लिटर दूर देटी टाइम गाई कहां की है यह उज्जन की उज्जन की गाई नो लिटर दूर निकालेगी और अभी दस दिन की कच्ची है आपका नाम आपका नाम आपका मोबाइल नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं बहुत शपुत गाई है जो की वेपार करते हो गया घर की गाई है अगर आज नहीं बिखती है तो आप जरूर संपर्क करें इस नंबर पर आपको गाई मिल जाएगी बुलाने से आजाती है यह बुलाओ ना चला पीछे पीछे जाएगी मालिक का कहना मानती है देखिए किती समझदार और गरीब गाई इदर घुमा यह नहीं है जाओ यह कल्या नाम क्या इसका नाम आप कैस का घर पर रुक्मणी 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 नाम ची तीन साल की गाई है देखिए भाईया के पीछे आईगी वह फड़ा इसारा कर रहे है कि इसको क्यों मेचर आप दो वी आर दूद के दिक्कत है आर फंद्रा सोला किलो दूद्ध पहले ही रहे ना पंद्रा पी रहे अच्छा इतना दूद्ध लेडी से ठक जाएगे यार यह क्या इसकी बच्ची जैंगे चया वो इसकी मां इसकी मां ये कौन दिसर गियों तिसरे में loosen इसकी मा का किट्हा दूद्ध रखत्ध है इसकी मां का अब दो लो टाइम गां तु आट मोला है को एक प्रत से का ओन में मुला पूरा से मुला पूरा से ओजेन अगा है आट अखाइक को खुबसूरत बनाएंगे में सिंग काट रहे हैं सोफिख्ण वाखली काल करो यह दुना पर नीजने को अधिए यह कर अ कि अ कर दो दो अधिन है कि अरग करें आ यह भूल गारते पर शिंग बनाने का क्या चालत है कि यहां पर यहां पर यहां पर और बाहर कहीं पान्सों रुपे पान्सों रुपे यह अपनी काई है कहां की है पुमेडी पुमेडी बेचना है कित्ते में बेचना है 22,000 दूद कित्ता देदेगी 6 किलो नीचे बच्ची है कित्ते दिन की है 20 दिन के यह वाली गाई 20,000 रुपे मांगे करीब 18-19,000 रुपे में छुट जाईगी देपालपुर पशुवाट से पप्ली क्या मांगे 40,000 रुपे मांगे दूद 8 किलो टाइम का बच्ची का है अच्छा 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 ग्यावन है कित्ते दिन लेगी 15 दिन निकाल लेगी है कहां कि है लगपूर है उज्जेन लगता है न विंदोर ही लगता है फाइनल कहां तक हो जाईगी है आगे से ऊटीज अर्तिज तक फाइनल हो जाईगी है आगे बढ़ते हम तो ढूंड ढूंड के आप लोगों तक देशी गाई जो देशी क्रास होती है वही गाई दिखा रहे हैं तो दोस्तों दर्चक मित्रों वीडियो जरूर पूरापूरा देशी जरूरा दिखा दिखा देखे तब ही आप लोग तो जरूर पूरी पूरी वीडियो देखे जिससे अपने को पता चलेगा यहां की बसुमंडी की पूरी डीटियल यह देशी गाये इस पेशल इस वीडियो के माध्यम से दिखा रहे हैं आपकी है यह गाई आपकी है क्या मांगे इसकी अठारा जार रुपेस चाही की मांगे दूद्ध कितना देगी इसके पास चार किलो नीचे बच्ची है उपके त्रहा है कितने दिन का यह हो गया यह आट दिन का और यह है और इसके बास तीन किलो दूद ने और डिलोंग उन्हां क्या है अपना सचाइब दिनेश प्टे ने-सप्रडेल कहा हो गए चाहिए और मध्ये प्रदेस में कहीं पर प्रभी तो आपका नम्मर दीजिए अप अच्छी देशी गाई मिलेगी तो फाइनल कहा तक दे देंगे अपने फाइनल दे देंगे अपने फंद्रा जार में अपने घर गाई रहती है क्या रहती है न अपका पता कहा है क्या अच्छा वहां भी पुश सकते हैं घर इनने के लिए वह भी एक उनकी है दादा क्या मांग रहे हैं इसके क्या मांग रहे हैं पन दस अजार दोकिता है तीन दिन होए बच्ची है कहां की है गाई रुद्रा क्या से एक और गीर गाई हम कवर कर रहे हैं और अच्छी गीर गाई है अपकी है किन की गाई है कुछ गीर गाई है अगया एक गीर गाई क्या मांग रहे हैं अरे मांग क्या है अच्छी पेंटी सजार पेंटी सजार रुपें मिल जाएगी यह गाई कि देपालपूर पशुमंडी से और इसी तरह तस्ती गाई मिलती है देपालपूर पशुहाट में कि देशी गाई कवर कर रहे हैं हम जो पुस्ते हम किते में भीकिए यह दादा से बताते और इसका क्या है क्यों क्या मांग रहे हैं बिग गई बिग चुकी है और मालिक है नहीं सायद इसलिए पुरी बिटियल नहीं देपाएंगें अब आओ जी कित्ते में विकिए गाई अभी नहीं क्या मांगें 25,000 मांग रहे हैं गुरुजी राम राम और आपी हमने 12,500 गाई बेची है बेच भी खड़ी आज़ो कहा है गुरुजी ने 12,500 में गाई बेची है तो एक बहुत बड़े वेपारी हैं देपालपूर पसुमंडी के जो की जो कि सस्ती सस्ती गाए किसानों को उपलब्ध कराते हैं राम राम गुरुजी क्या गाई लायत है कौन सी यह वाली अच्छा यह कमरी यह किते में बेची यह 12,500 बारा पानसुमंडी किसको दी यह बहिया को दी उच्छुन रठों क्या नाम है उज्जेन क्या नाम है आपक गुरुजी ने दिलाई है कित्ता दूद एक बास चार चार लीटर दूदे कित्ते दिन की प्याई हुए है यह 10 दिन की हाँ तो गुरुजी आप यह वेपार करते हो अच्छा तो कम बजट की गाए देते हो में तो फैदा करता हूं कोई जोटा आप में और रहात करें अच्छा तो किसानों का फाइदा कराते हैं और ज्यादा मुनाफ़ा नहीं लेते हैं प्रेलाद दास जी नाम है ना प्रेलाद दास जी हैं गाओं पिंजराया जिलादार MP से हैं अगर गाई खरिदना है सस्ती दुधारू और कम बजट की तो आप जरूर संपर्क करें देशी गाई भी मिलती इनके पास और गीर गाई भी रखते हैं आपका नंबर बासट हां सुनसर्ट निन्यानों पिछोत्त इस नंबर से आप संपर्क कर लें आपको गाई मिल जाएगी दन्यवाद गुरुजी देशाराव कि प्रेशी गाई लाइव मिलकी इस देशी गाई को खरिदने के लिए देखो बेड़ लग रही है कि अहल खरिए लाइव मिलकी सुनसर्ट इस वाई भी लाइव मिलकी से से लाइव एग मिलकी सर्वा कि आएव मिलकी से वरते हैं यह हो कि एग है कि यह पटिया लागत है कि अजब भीड लगी हुई है इस देशी गाई को खरीदने के लिए देपालपूर पश्वाट में कि इसका क्या मांग रहें क्या मांग रहें यह क्या है यह तो कमट्रेट जिनकी से नमी थे अच्छा पित्ता दूद देती है चार सब्सक्राइब संकर में संकर जर्सी कहां से बरोधा से बरोधा बरोधास नाम अपना राम चरण राम चरण जी शेजार रुपे में चार चार लीटर वाली गाई दे देंगे अच्छा बच्चा मर गया ना चेरा लग गया थे बच्चा मर गया है दूद्ध देदेगी हाँ आराम से दूद्ध घे रहें हैं झार खार बां आरागा बच्चा मर ठत्रेदा बाहे हैं क्या मांगना का जी इसके इसका मांगना बत्तिस हजार थे दूद्ध कितना निकाले का फिर दूद्ध के दूद्ध क्लिख दूद्ध क्या नाम है को क्या नाम कि शाले समुने हैं मैं अध्र थे अध्री शिक्रसाष Divine की की करभालं के जूद्ध के अध्र में तरुमा है कि अध्री के आदाना ये कूटत하면 है में कि इतार कि दूसिए ला zgऊ है और ये अजड़ी अजड़ी जावी आगा के लिणक का का युट घर युट नड़ी घर प्रिब आल प्रिप्अ का यजड़ी घर आगा गाई किसके अपनी रावन है एक और देशी नसने की गाई दिखा रहे है कि कौन सी इसका क्या मांगरे है अपन कि पच्शी सजार दूद्ध चार लिटर दूद्ध निकाले की पीवर देशी बच्चा कित्छे दिन लेगी आठ दिन लेगी कौन सा ब्यात रहेगा इसका दूसरी अगर देशी गाई खरीदना है तो वाईसाब से आप सं करन गाउं जिला धार एंपी से हैं देशी नाशल की गाए इनके पास 90% मिलती है आपका मवाइल नंबर इंकान नो 740 इंठान नो 27270 वो वाली गाई बेच दिया पनने किते में बेची किन ने खरी दियो चलो उसके पास देखो एसी गाई मिल जाती है इनके पास प्यूर देशी तो देशी ब्रीट पर ज्यादा काम करते हैं और देशी की मांग होती है तो आप जरूर संपर्ग करें किते में बेची है अपने हैं 22,000 में उधर लो थोड़ी से 22,000 रुपे में सेल हुई है अच्छी गाई है डेपालपूर पशुहाठ में देशी गाई खरीदने के लिए नीचे बच्ची है कित्ते दिन की है तिन चार दिन की बच्ची है और कि बतलब कौन से म्याद में होगी है दूसरी में दूसरी में है तो जरूर आप देवकरन देवकरन जी से